नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। एक छोटी सी जड़ का टुकड़ा पर्स में रखने से आपका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहेगा और बढ़ते कर्जों से मुक्त कर देगा। जी हाँ दोस्तों,
यदि आप पर कर्जा अधिक हो गया हो, एक कर्ज चुकाने के लिए दूसरा कर्ज लेना पड़ता हो, इधर से लिया उधर दिया और उधर से लिया इधर दिया, इस तरह से कर्ज चुकाते चुकाते दिन गुजर रहे हो। कर्ज के नाम में ही छुपा हुआ है कर और जा, यानी कर्ज चुकाते चुकाते व्यक्ति इस दुनिया से चला जाता है। कर और जा। यदि आप इस तरह के इस तरह के कर्ज से परेशान हो गए हो, इस तरह का कर्जा हो गया हो जिसे आपका इस कर्ज के जाल से निकलना असंभव हो गया हो, तो ये बटकेश्वर महादेव का उपाय जरूर कर लें, जिसे आपको तमाम कर्जों से मुक्ति मिल जाएगी। बटकेश्वर महादेव खास कर्ज मुक्ति पाने के लिए ही, मुकदमा जीतने के लिए, गरीबी दूर करने के लिए ही पूजा जाता है। यदि आप कर्ज से इतने घिर गए हो, कर्ज उतरने के बजाय कर्ज बढ़ता जा रहे हो, इस कर्ज के जाल से निकलना मुश्किल लग रहा हो, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से अनुरोध करते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को चालू करें, जिससे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहे। यह प्रयोग आप सोमवार, गुरुवार, शनिवार के दिन कर सकते हो और चार बार तक लगातार करना है। इसके लिए आपको ध्यान रखना है, यदि आप सोमवार को करो तो सोमवार के दिन ही बाकी के उपाय करने, गुरुवार को करो तो बाकी के तीन उपाय गुरुवार के दिन ही करने, शनिवार को करो तो शनिवार के दिन ही करने। जिस दिन भी आप उपाय करो उसे पहली रात को एक मुट्ठी चावल भिगो के रख दें और अगले दिन सुबह बाद में उस चावल को पीस लें। बाद में एक तांबे या स्टील के कलश में, कोई भी हो, तांबे का हो या स्टील का कलश हो, उस कलश में पानी भर के, शुद्ध पानी भर के उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल दें और पीसे हुए चावल को उसी जल में कलश में मिला दें। बाद में एक चम्मच साफ हल्दी पाउडर बाजार से खरीदी हुई, घर से नहीं लेनी है, बाजार से खरीदी हुई हल्दी, पाँच रुपये का पैकेट, दस रुपये का पैकेट आता है, एकदम शुद्ध हल्दी पाउडर उस कलश में मिला दें। बाद में एक कलश लेकर बरगद के पेड़ के पास जाएं और अपनी कर्ज मुक्ति की बटकेश्वर महादेव से प्रार्थना करें और ये कहें, हे ऋण मुक्ति देने वाले बटकेश्वर महादेव, मेरा ऋण मुक्त करो, मैं ऋण से तंग आ चुका हूं, जल्द से जल्द कृपया मेरा ऋण उतार दो। ये प्रार्थना करते हुए बरगद वृक्ष की जड़ों में जड़ों में जल अर्पण करना है। ये क्रिया तीन सोमवार तक, जिस भी दिन आप करो, तीन सोमवार तक लगातार करनी है। चार सोमवार तक करो तो बहुत अच्छा है।
और ध्यान रहे, तीनों सप्ताह एक ही जगह पर जल अर्पण करना, एक ही जगह पर जल अर्पण करना। तीसरे सप्ताह जहां आपने जल अर्पण किया था वहीं से एक जड़ का टुकड़ा, छोटा सा जड़ का टुकड़ा तोड़ ले, अपने घर ले आए। ये जड़ का टुकड़ा, ये जड़ का टुकड़ा आप इसे गले में धारण कर सकते हैं, गले में बांध सकते हैं कलाबा की डोरी से, और इसे अपने बाजू पर, दाहिने हाथ की बाजू में भी बांध सकते हो और इसे अपने पर्स या जेब में भी रख सकते हो। ये टुकड़ा दो महीने तीन महीने तक अपने पास सुरक्षित रखना है। ये जड़ का टुकड़ा धन को खींचता रहेगा, अपार धन संपदा खींचता रहेगा। जब तक दो तीन महीने आपके पास रहेगा तब तक अपार धन दौलत खींचता रहेगा, खींचता रहेगा, जिसे आप निश्चित ही कर्ज से मुक्त हो जाएंगे। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की, जय माता की।